Welcome back friends in your channel mining support. इस सेशन में हम mining geology specially sill, fault और DYKE जैसे डिस्टरबेंस को, अंडरग्राउंड डिस्टरबेंस को सामने लेकर के आए हैं। आप इसको अंडरस्टैंड करें, इसके बारीकियों को समझें, ठीक है। यदि किसी फ्रेंड्स को कोई टॉपिक रिलेटेड वीडियोस चाहिए होगा तो आप प्लेलिस्ट में विजिट करें, ठीक है। प्लेलिस्ट में एक एक टॉपिक पर, मतलब माइन माइनिंग से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट हैं, मैंने सबको सीरियल वाइज सीक्वेंशियल हम उसको अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। आप उसमें प्लेलिस्ट में विजिट करें, उनको सीक्वेंशियल वे में आप उसको वॉच करें, ठीक है, जिससे आपको एग्ज़ाम में काफ़ी एडवांटेज मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम इस पैरा पे इसको डिस्कस करते हैं। क्या है कॉमन जियोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेस। चूँकि पहले बता देना चाह रहे हैं कि इसमें बहुत सारे फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि आप हिंदी पे लिखें और हिंदी पे डिस्कस करें, तो चूँकि और भी हैं ऐसे जिनको इंग्लिश में ही इंटरेस्ट है, तो दोनों को ध्यान में रखते हुए हम हिंदी में कोशिश करते हैं कि अपने सारे मैक्सिमम थीम्स जो भी हमारा है उसको हम हिंदी में समझाने का कोशिश करेंगे। आप उसको दोनों रास्ते, दोनों तरीक़ों से लेने का प्रयास करें, ठीक है। तो कॉमन जियोलॉजिकल डिस्टर्बेंस में हमारा dyke, sill, fault, wash out, roll fold, splitting of seam और स्लिप जैसे डिस्टर्बेंस सामने आता है, ठीक है। लेकिन स्पेशली इस लेक्चर में हम तीन पॉइंट जैसे DYKE, सील और FAULT, ये तीन को ही हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके बाद पार्ट टू आएगा, ठीक है। एंड कंसिक्यूटिवली जितने भी लेक्चर हैं आप उसको विजिट करें, वॉच करें, जिससे आपका अंडरस्टैंडिंग क्लियर होगा। DYKE क्या है? Dyke is more or less parallel sided vertical wall of igneous rock formed due to upward intrusion of molten magma, generally through fissures or cracks. Okay, DYKE क्या है ना, DYKE एक मॉल्टन मैग्मा, जब DYKE मॉल्टन मैग्मा का एक रूप है, ठीक है। मॉल्टन मैग्मा किसी ऐसे स्ट्राटा से पार कर जाता है, वो क्या होता है ना, वर्टिकली क्रैक करके, क्रैक बनाते हुए निकल के आता है। तो मॉल्टन मैग्मा का ही एक रूप है, वो इग्नियस रॉक ही होता है, क्योंकि DYKE वर्टिकली हमारा कोल सीम या स्ट्राटा से पार होता है, ठीक है। अब चूँकि बोल रहा है कि ये इसको डेफिनेशन के तौर पे बोल सकते हैं कि parallel sided vertical wall of igneous rock formed due to upward intrusion of molten magma generally through fissures और क्रैक्स, ठीक है। कहीं पे पतला स्ट्राटा है वहाँ से, या तो कहीं क्रैक्स मिलता है तो उसके उस जगह से मॉल्टन मैग्मा जो है पार कर जाता है, ठीक है। अब उसके बाद बोल रहा है extending in the previous rocks, some dykes may be small and local others, ठीक है। कुछ कुछ जो है कि स्मॉल होता है और कुछ कुछ जो है लोकल, और कुछ अदर जो है कि हमारा May be thick as twenty metre, और ये कोई कोई थिक यदि हो, मोटाई यदि होता है तो मोटाई तीस मी-, बीस मीटर तक भी पहुंच सकता है, ठीक है। Extending up to several kilometres, ये बात भी इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होना चाहिए कि ये बीस, बीस मीटर तक या कहीं कहीं एक सौ, माने कई किलोमीटर तक भी पहुंच सकता है ये, ठीक है। इसमें कोई, अ, माने हैरानी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो डाइक स्पेशली कोई पूछे डाइक क्या है, तो डाइक एक मॉल्टेन मैग्मा का एक फॉर्म है, ठीक है। मॉल्टेन मैग्मा यदि कहीं कोई लेयर को पार कर दे, ठीक है, या फिशर्स या तो क्रैक्स कहीं मिले तो वो पार करते हुए एक वर्टिकली, है ना, वर्टिकली पैरेलल साइडेड वॉल बनाता है, ठीक है, जिसको हम लोग डाइक कहते हैं, ठीक है। डाइक यदि हमारा कोल सीम स्ट्राटा को पार करता है तो झावा जैसा, अ, कोयला में, अ, ये हो पाता है, ये हो जाता है, ठीक है, जिससे कोयला झावा हो जाता है, मतलब वो माने <clears throat> insufficient, um, supply of oxygen में वो जलता है तो हमारा झावा बना देता है, ठीक है, माने अपूर्ण दहन हो जाता है कोयला का, ठीक है। हो रहा है कि extending upon several kilometres in some seam the a series of dykes may be found, ठीक है, कुछ कुछ सीम्स में बोल रहा है कि ये सीरीज ऑफ डाइक्स में बी फाउंड, ठीक। In Indian coal fields dykes are of dolerite और मीका पेरिडोटाइट, ठीक है। तो बोल रहा है कि इंडियन कोल फील्ड्स में हमारा डाइक्स कौन कौन सा फॉर्म में होता है, तो एक डोलीराइट में और एक मीका पेरिडोटाइट, ठीक है। तो the ultra basic rocks which is more fluid, ठीक है, ये क्या है ना, अल्ट्रा बेसिक रॉक है जो काफ़ी ज़्यादा फ्लूइड होता है, ठीक है। बोल रहा है कि coal in proximity of a dyke, coal in proximity of a dyke is burnt of झामा, ठीक है। तो हम पहले ही बता चुके हैं कि इन-, माने, इनसफिशिएंट सप्लाई एयर में यदि हमारा कोल बर्न होता है तो वो झावा बनाता है, ठीक है, which is difficult to win and of little utility, ठीक है, और जिसका काफ़ी कम यूटिलिटी हो पाता है, उसका उपयोग कम हो पाता है, ठीक है। Dykes causes interruption in mining operations and make mechanised mining difficult, okay. तो यहाँ पे एक सवाल होता है कि डाइक जो है किस तरह का प्रॉब्लम कॉज करता है, तो चूंकि डाइक एक मैग्मा का रूप है और ये इग्नियस रॉक टाइप का होता है <clears throat> तो इसको ब्रेक करना काफ़ी मुश्किल वाला होता है और चूँकि मैंने फिजूल खर्ची हो, हो जाता है, ठीक है, इसलिए डाइक का ज़्यादा होना मतलब एक तरह से, उम, खर्ची, खर्चीला हो जाना होता है माने हमारा प्रोडक्शन, ठीक है। अब यहाँ पे आता है नेक्स्ट हमारा टॉपिक सील। तो sill is a sheet of igneous rocks. <clears throat> Sill क्या है? Sill is a sheet of igneous rock spreading in a bedding planes in stratified rocks, ठीक है। It may cut across and go from one to another bedding planes, ठीक है। A sill may be a few centimetre to several metres thick and may cover large areas. A sill is connected with dike at some <clears throat> extent, okay. मतलब कुछ एक्सटेंट में हमारा सील जो है DYKE से जुड़ा होता है, क्योंकि DYKE जहाँ तक पहुँचता है, तोड़ फोड़ पाता है, वहाँ तक सीधा वर्टिकली राइज करता है, और जिस स्ट्राटा को तोड़ नहीं पाता है उसमें क्या होता है, वो लेयर के तरफ, लेयर के फॉर्म में वो स्प्रेड कर जाता है, और जो स्प्रेड करता है वो फ्यू मीटर्स तक भी पहुँचता है, फ्यू सेंटीमीटर से लेके फ्यू मीटर्स तक पहुँचता है, ठीक है। तो वो हमारा सील होता है, ठीक है। सील क्या है ना, इग्नियस रॉक, वही हम पहले बता चुके हैं कि इग्नियस रॉक स्प्रेड कर जाता है बेडिंग प्लेन के नीचे, ठीक है, स्ट्रेटिफाइड रॉक्स के फॉर्म में, ठीक है, तो उसको हम लोग सील कहते हैं। अब यहाँ पे बोल रहा है कि other place through which the hot magma has come and spread sills are of hard stone. Sill क्या है, हार्ड स्टोन होता है, किसका ना, डोलीराइट और मीका पेरिडोटाइट, ठीक है, पेरिडोटाइट पहले हम बता चुके हैं, डोलीराइट और मीका पेरिडोटाइट का एक फॉर्म होता है हार्ड स्टोन सील जो कि, ठीक है। और sill burns a part thickness of the coal seam और it may render the entire coal seam झामा, ठीक है, और ये पूरा का पूरा कोल सीम को झामा बना देता है, क्योंकि ये गर्म लावा होता है ना, गर्म चूँकि होता है, गर्म लिक्विड होता है रॉक्स का, तो ये पूरा का पूरा कोयला को जला देने में सक्षम है, ठीक है, कोई स्टाटा को, ठीक है। In some cases coal may be thermally metamorphosed to a higher rank, ठीक है, लेकिन कोई कोई केस में कोल जो है कि <clears throat> मेटामॉर्फोज्ड हो जाता है काफ़ी हाई क्वालिटी में, ठीक है। A number of coal seams in Jharia have been burn to powder, ठीक है, लेकिन बोल रहा है कि बहुत सारा कोयला सीम जो है झरिया का, ठीक है, पाउडरी फॉर्म में भी बर्न हो जाता है, मतलब कहीं जहाँ कहीं सील इस तरह फॉर्म में निकलता है, ठीक है। A sill at the top of coal seam forms a very strong roof, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि आप फ़ायदा क्या है सील का, तो सील चूँकि कहीं कहीं चूँकि छत में यदि सील मिलता है, ठीक है, मतलब हम लोग अंडरग्राउंड में गैलरी चलाते हैं तो गैलरी के रूप में यदि हमारा सील मिलता है तो उसमें SUPPORT नहीं भी करें तो फ़ायदा है, ठीक है, क्योंकि ये पूरा रूफ का प्रेशर को बियर करने के लिए सक्षम होता है, ठीक है। तो sill at the top of a coal seam forms a very strong roof, ठीक है। तो यदि ये रूफ में आता है तो बहुत स्ट्रांग रूफ बनाता है यदि टॉप में रहता है तो, which is difficult to cave and may result into an air blast when a large overhanging goaf suddenly falls. लेकिन इसका दूसरा साइड इफेक्ट भी है कि यदि 90 मीटर स्क्वायर से ज़्यादा तक ओवरहैंगिंग कर जाता है तो हम लोग जानते हैं कि एयर ब्लास्ट का खतरा होता है, तो वो ज़्यादा कॉज हमारा डिप्लेयरिंग के कारण होता है और वो सील जो है कि ओवर रूप में हमारा पाने के कारण ही ज़्यादा मैक्सिमम खतरा हो पाता है, ठीक है। तो इसलिए सील का एक तरह से फ़ायदा है तो दूसरा तरह से नुकसान भी है। नुकसान क्या है कि एयर ब्लास्ट कॉज करता है, ठीक है, यदि ये टॉप में पाया जाता है तो। इसमें इस तरह से एक्सप्लेनेशन में हमको लग रहा है कि ऑन एन एवरेज सारे कैंडिडेट को फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। अब यदि आपको लग रहा है कि किसी तरह से बेनिफिट मिल रहा है तो आप इसको इस चैनल को share करें, सब्सक्राइब करें, SUPPORT करें, क्योंकि चैनल आपका है, ठीक है।
जहाँ तक है आप इसको सपोर्ट करेंगे तो हो सकता है कि ये चैनल फिर किसी और एक ऐसे ज़रूरत ज़रूरतमंद को सपोर्ट कर पाएगा, ठीक है। A fault is a fracture in rocks usually associated with lateral or vertical displacement of the fractured beds. Fault occurs when strength of rocks is insufficient to withstand stress due to movement inside the earth. ठीक है, बोला जा रहा है क्या, a fault is a fracture in rocks, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे एक नया टॉपिक सील चुकी हो गया, डाइक हो चुका है। अब ये फॉल्ट चूँकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मेजर इसी से सवाल पूछता है, गेस्ट टेस्टिंग कैंडिडेट भी इसको आप बढ़िया से सुने क्योंकि फॉल्ट से सवाल आपका जीटी एग्जाम में रहता है, ठीक है। तो बोला जा रहा है क्या, a fault is a fracture in rocks usually associated with lateral और vertical displacement of the fractured bed, ठीक है। तो कहीं बेड जो हमारा फ्रैक्चर्ड हो चुका होता है तो वो वर्टिकल या तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट हो पाता है, ठीक है। <clears throat> और वो लेटरल या वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट के कारण ही जो हमारे डिस्टर्बेंस कॉज होता है उस डिस्टर्बेंस को या फ्रैक्चर को हम लोग फॉल्ट कहते हैं, ठीक है। तो सिंपली कोई पूछे कि फॉल्ट क्या है, तो fault is a fracture in rocks usually associated with lateral और vertical displacement of fractured bed. तो हमारा टूट फूट हुआ बेड यदि हमारा लेटरली या तो वर्टिकली, ठीक है, अंश यदि हमारा अंशतः या पूर्णतः वह डिस्प्लेस हो चुका होता है तो उस जगह को हम लोग या तो उस डिस्टर्बेंस को हम लोग फॉल्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सवाल फिर दूसरा हो सकता है कि fault occur when strength of rocks is insufficient to withstand stress, ठीक है। फॉल्ट कहाँ पे क्रिएट होता है, तो फॉल्ट ऐसे जगहों में दिखने को मिलता है जहाँ पे strength of rock is insufficient to withstand stress due to movement inside the earth, ठीक है। अर्थ के मूवमेंट यदि हमारा होता है और उसके मूवमेंट को जो है हमारा रॉक्स विथस्टैंड करने पे या तो वहन करने पे सक्षम नहीं हो पाता है उसके स्ट्रेस को, तो उस केस में हमारा क्या होता है कि एक फॉल्ट कॉज होता है, ठीक है। Fault occur when strength of rock is insufficient to withstand stress due to movement inside the earth. सबसे बड़ी बात कि अर्थ के मूवमेंट से जो क्रिएट होता है स्ट्रेस, ठीक है, अर्थ के मूवमेंट से उत्पन्न हुआ स्ट्रेस को यदि हमारा रॉक्स बियर नहीं कर पाता है तो रॉक स्ट्राटा जो है कि ही लेटरली या तो वर्टिकली डिस्प्लेस हो जाता है। तो लेटरली या वर्टिकली डिस्प्लेसमेंट को ही हम लोग क्या कहते हैं ना, फॉल्ट कहते हैं। बस सिंपली इतना बात को समझना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट बोल रहा है कि the plane of fracture is called the fault plane. अब जिस प्लेन से वो हमारा स्ट्राटा, स्ट्राटा जैसे हमारा रॉक्स का जो है स्ट्राटा जैसे कि डिस्प्लेस होता है तो उसमें से एक प्लेन हमारा बनता है, जैसे फिगर में हमको बताया गया है, आप फिगर में साफ साफ देख पाएंगे, जैसे फॉल्ट प्लेन है तो एक प्लेन जैसे ट्रांसवर्स लाइन गया है तो उसको हम लोग फॉल्ट प्लेन कहेंगे, ठीक है। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट जो हमारा दिख रहा है, ठीक है, vertical displacement of the fractured bed is called throw, ठीक है, थ्रो ऑफ द फॉल्ट. यदि हमारा सीधा सीधा जो लाइन हमारा नॉर्मल जाएगा, जहाँ से अपर कोल सीम से लोअर कोल सीम के बीच में जो हमारा वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट को हम लोग थ्रो ऑफ फॉल्ट कहेंगे। साथ ही साथ बोल रहा है कि it is measured from Floor to the floor to the floor of seam, ठीक है, फ्लोर से फ्लोर सीम के फ्लोर को मैच कराता है, ठीक है। <clears throat> फिर नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है faults are must, faults are most dominant geological disturbance. Faults क्या है आपका मोस्ट डोमिनेंट जियोलॉजिकल डिस्टर्बेंस में आता है, ठीक है, क्योंकि हम पहले बता चुके हैं कि फॉल्ट अंडरग्राउंड में के लिए काफ़ी हानिकारक होता है, ठीक है। बोलता है कि <clears throat> इसमें रूफ फॉल का खतरा बहुत ज़्यादा कॉज होता है, ठीक है। Faults affect the working of a mine as follows. Fault किस तरह से वर्किंग को, माइन वर्किंग को अफेक्ट करता है उसको हम लोग देखते हैं। Strata in vicinity of faults are generally found crushed to a mass, ठीक है। तो अस्ट-, इसमें चूँकि हम फॉल्ट में इस फिगर में कुछ और भी बताना चाहते हैं, इसमें जो हमारा एक एंगल बनाता है, ठीक है, वर्टिकल के साथ एक फॉल्ट प्लेन एंगल बनाता है, उसको हेड बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> और जो वर्टिकल हमारा एंगल जो बनता है उसे वर्टिकल लाइन से, अ, टोय ऑफ, अ, फॉल्ट प्लेन जो मिलाता है, टोय ऑफ फॉल्ट प्लेन को जो मिलाता है, ठीक है, क्रेस्ट से टोय को फॉल्ट प्लेन में नॉर्मल लाइन से जो मिलाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं हीव या वांट बोलते हैं, ठीक है। माने जितना घिसक जाता है, ठीक है, ऊपर सीम से लोअर सीम जितना घिसक के आगे बढ़ जाता है उसके डिस्टेंस को हीव या वांट कहते हैं, ठीक है। ये सब जानकारी भी आपको लेना है क्योंकि फिगर में नहीं दिखा पाए हैं, तो आप इसको कोशिश करें कोई बुक से भी इसको प्रीफर करके अच्छे से देख लें फिगर को। फिर बोल रहा है कि faults affect the working of a mine as follows. Strata in vicinity of fault are generally found crushed to a mass, ठीक है, of large angular fragments and finally crushed material that is fault breccia which is a result of crushing, ठीक है। तो हमारा बोल रहा है कि स्ट्राटा विसिनिटी के फॉल्ट से जनरली फाउंड होता है क्रश्ड, ठीक है, क्रश्ड मटेरियल हमको, क्रश्ड मास हमको मिलता है यदि हमारा स्ट्राटा के <clears throat> तलछटी में यदि हमारा फॉल्ट दिख जाता है तो हमारा बहुत सारा लेयर्स जो है कि काफ़ी छोटे-छोटे हमारा रॉक्स का टुकड़ा मिल पाता है, ठीक है, जिसके कारण बहुत सारा हानियाँ, उम, उम, सामने आता है, ठीक है। अब बोल रहा है कि due to movement of one wall against another, कहा जा रहा है क्या, due to movement of one wall against another and there is presence of polished surface called slicken side causing problem in support, ठीक है। द क्रश्ड मटेरियल या स्लाइकन साइड्स मे फॉल विदाउट इंडिकेशन। अब यहाँ पे हम पहले बता चुके हैं कि फॉल्ट चूँकि अंडरग्राउंड में सपोर्ट करने में काफ़ी मतलब रिस्की हो जाता है यदि कहीं पे फॉल्ट मिलता है तो, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि कहीं स्लाइकन ग्राउंड यदि है या तो क्रश्ड मटेरियल है, ठीक है, वो बिना किसी इंडिकेशंस का जो है फॉल हो जाता है, तो रूफ फॉल का खतरा इंडियन कोल सीम में काफ़ी ज़्यादा, अ, माने सामने आता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है to due to sudden change in level and gradient mechanized mining becomes difficult. Okay, due to sudden change in level and gradient mechanized mining becomes difficult.
अब जो है कि तुरंत ही यदि कहीं रूप हमारा FAULT दिखता है तो उस केस में हमारा हो सकता है कि ग्रेडियंट का चेंजेस हो, ठीक है। <clears throat> ग्रेडियंट चेंजेस का मतलब कि हमारा हाइट जो है कि एक लिमिटेड हाइट होता है। यदि ऊपर वाला जैसे ज़्यादा धंस के नीचे आ जाए तो ऐसे थोड़ी नहीं कि हम बहुत ज़्यादा ऊपर, माने एक लिमिट हाइट होता है जो कि हमारा तीन मीटर से अधिक नहीं ऊँचा होना चाहिए as per D G M S rule, D G M S circular, ठीक है। अब रेगुलेशंस के हिसाब से रेगुलेशन नंबर हंड्रेड एलेवन जो कहता है कि माइंस में हमारा गैलरी का हाइट तीन मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। अब यदि FAULT या FAULT कहीं, FAULT यदि कहीं मिल जाता है तो उसे हमारा रूफ जो, रूफ जो है कि बिना किसी आ, संकेत का वो नीचे गिर जाता है। तो बहुत ज़्यादा हाइट एक्सटेंड करने से भी हमारा ग्रेडियंट चेंज होता है, ठीक है। मैकेनाइज्ड माइनिंग बिकम्स डिफ़िकल्ट, और उस केस में हमारा मैकेनाइज्ड माइनिंग काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है। और रूफ का SUPPORT करना भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। पॉइंट नंबर टू ये कहता है, ठीक है। पॉइंट थ्री कह रहा है costly, costly long drifts have to be driven to catch the seam on other sides of the FAULT. Point number three explains that costly long drifts have to be driven to catch the seam on other sides of the FAULT, ठीक है। और यदि हमको सीम को एक से दूसरे साइड हमको पहुँचना के लिए, हमको पहुँचने के लिए एक ड्रिफ्ट्स बनाना पड़ता है, और ड्रिफ्ट्स चूँकि काफ़ी मैंने पद सुंद बनाना पड़ता है, चूँकि काफ़ी कॉस्टली होता है, ठीक है। बिना किसी हमारा प्रोडक्शन का ड्रिफ्ट्स बना के हम लोग फिर FAULT को छोड़ करके अगला साइड हम लोग मैच करते हैं गैलरी को चलाने के लिए। फिर बोल रहा है कि faults are located of heavy gas and water inflows, ठीक है। अब यहाँ पे सामने एक ये भी परेशानी आता है कि यदि कहीं FAULT यदि है तो उस केस में हैवी गैस का इरुप्शंस भी हो, होने के लिए खतरा रहता है, ठीक है। कहीं पे यदि हमारा FAULT निकल आता है, ठीक है, तो FAULTS निकलने से क्या होता है कि दो चीज़ का खतरा होता है कि हैवी गैस इरुप्शन माने गैस का निकासी का ज़्यादा खतरा होता है और वाटर इनफ्लो का, ठीक है। Coal barriers left on either sides of the fault plane become sites of spontaneous heating, ठीक है। पॉइंट फाइव हमारा स्टेट क्या कर रहा है कि coal barriers left on either sides of fault plane, coal barriers left on either sides of the fault plane becomes site of spontaneous heating. अब यहाँ पे हमारा FAULT plane के नज़दीक में यदि हम कोल बैरियर, कोल का बैरियर छोड़ते हैं तो वो काफ़ी हमारा स्पॉन्टेनियस हीटिंग को बढ़ावा देने का काम होता है वो, ठीक है, जो कि एक तरह से नुकसानदेह, ठीक है। Dangerous inrush, dangerous inrushes of water many take place from one seam to other, ठीक है। और इसके केस में हम पहले बता चुके हैं कि पानी का भी खतरा होता है, ठीक है। पॉइंट सेवन बोल रहा है the weak plane of fracture may cause serious slides at faces and sides in open cast mine. बोल रहा है कि the weak planes of fracture, the weak plane of fracture May cause serious slides at faces, ठीक है, फेस का सीरियस स्लाइड्स भी होता है, ठीक है, and sides in open cast mines, ठीक है। हम पहले बता चुके हैं कि इससे काफ़ी माने रूप का माने गिरना बिना किसी संकेत का होता है FAULT होने से। और साथ ही साथ बोल रहा है कि जहाँ कहीं वीक प्लेन है या तो फ्रैक्चर है तो उस केस में क्या होता है कि फेस को आ, हमारा स्टेबल रखना ओपन कास्ट माइंस में भी बहुत बड़ा मुश्किल का सामना करना होता है, ठीक है। पॉइंट एट बोल रहा है कि in some cases faults have up through the seam और caused repetition of outcrops making it easy for mining by open cast method. अब यहाँ पे बोल रहा है कि in some cases faults have up through, ठीक है, यदि फॉल्ट्स अप थ्रू है, ठीक है, the seam और caused repetition of outcrops making it easy for mining by open cast method. यदि हमारा ये अप थ्रू FAULT यदि होता है, एक होता है अप थ्रू FAULT, एक होता है डाउन थ्रू FAULT, ठीक है, और एक होता है ट्रांस ट्रांसकरेंट FAULT, ठीक है। तो अप थ्रू FAULT यदि होता है तो ओपन कास्ट में हमारा वर्किंग काफ़ी आसान हो जाता है। फिर बोल रहा है sudden changes of dip near the fault may create problems in haulage. और किसी किसी कारण से यदि हमारा तुरंत माने अकस्मात जो है कि डिप फॉर्म हो जाता है FAULT हॉलेज रोडवे में, तो काफ़ी मुश्किल का सामना करना होता है, ठीक है। अब यहाँ एक पॉइंट आपका आता है नोट में, Jharia coalfield is Jharia coalfield is criss crossed by about 300 major faults of length varying from 100 meter to 112 kilometer, ठीक है। तो हमारा झरिया कोलफील्ड्स में काफ़ी ज़्यादा फॉल्ट्स जो है 300 बृहत और बड़ा बड़ा जो है फॉल्ट्स दिखने को आता है, जो कि बोल रहा है कि वेरिंग फ्रॉम 100 मीटर से 12 किलोमीटर तक भी होता है FAULT, ठीक है। And throw from 10 metre to 300 metre, ये बहुत बड़ा बात है। थ्रो जो है कि मैंने वर्टिकल डिस्टेंस 10 मीटर से 300 मीटर तक भी पहुंच जाता है, बहुत बड़ा नुकसान वाला चीज़ है। अब आगे देखते हैं कि these major faults are associated with systematic sympathetic faults of lesser through. In addition to these, these are there are many small through faults which may not extend from one seam to other. It is worth noting that during prospecting, माने हम लोग जांच करने के दौरान बोल रहा है कि इट इज पॉइंट टू बोल रहा है it is worth noting that during prospecting faults of through 5 meter or more only are detected, smaller through faults are detected during mining operations, hence mining officials have to be careful. तो सबसे बड़ी बात है कि जब हम लोग प्रोस्पेक्टिंग करते हैं, माने जिस मिनरल को हम लोग निकासी करना है तो उसके पहले हम लोग प्रोस्पेक्टिंग वर्क को कंप्लीट करते हैं। तो प्रोस्पेक्टिंग वर्क में ऐसा ही FAULT को पता चल पाता है जिसका थ्रो जो है कि 5 मीटर या 5 मीटर से अधिक होता है। इसलिए और इससे जो छोटा यदि थ्रो होता है यदि फॉल्ट्स का, तो वो हमारा वर्किंग के दौरान पता चलता है। इसलिए जो है माइनिंग ऑफिशियल्स जो भी है इनसे रिलेटेड अनुभवी थोड़ा होना चाहिए और उनको इन सब बातों को जानकारी हो तो भी वो वर्क को अच्छे से कैरी कर पाएंगे, ठीक है। अब बोल रहा है क्या, faults are of three types. पहले हम बता चुके हैं कि फॉल्ट्स का टाइप कितना, तीन टाइप है। अब वो तीनों टाइप को हम लोग देखते हैं। तो बोल रहा है कि normal faults, faults in which ends of broken strata move away, ठीक है। Faults in which ends of broken strata move away do not overlap is called normal fault. Normal faults occur in areas of tension in the strata. जहाँ कहीं टेंशन होता है स्ट्राटा में, अब यहाँ पे जो भी हम वर्ड टेक्निकल वर्ड यूज़ करें, टेंशन, कहीं कहीं स्ट्रेस, तो ये सब बातों को ध्यान देना है, ठीक है। तो नॉर्मल FAULT वहीं पे स्ट्रेस करता है जहाँ पे टेंशन होता है स्ट्राटा में, ठीक है। Such faults are commonly found in Indian mines. तो इंडियन माइंस में हमारा नॉर्मल FAULT जनरली दिख-, देखने को मिलता है। फिर बोल रहा है रिवर्स FAULT, तो fault in which older rocks are thrust over, older rocks are thrust over, thrust मतलब परपेंडिकुलर फोर्स लगाता है ओल्डर रॉक्स, ठीक है, are thrust over the new, new ones by lateral compressions so that ends of the broken strata, so that the ends of the broken strata overlaps each other is called reverse fault. Reverse faults occur when strata are compressed into a space less than their original extension. Such faults are common where strata are intensively folded as in case in Assam, as in case of Assam, ठीक है। तो आसाम में हमारा किस तरह का FAULT होता है, रिवर्स FAULT देखने को मिलता है, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है कि अपर ओल्डर स्ट्रॉक्स जो है नीचे डाउन स्ट्रेस, डाउन स्ट्राटा पर क्या करता है, ओवरलैप कर जाता है और वो कंप्रेस्ड करता है, थ्रस्ट एक्ट करता है, ठीक है। तो आसाम में ये ज़्यादा हमारा रिवर्स FAULT को देखने को मिलता है आसाम कोलफील्ड में, ठीक है। अब यहाँ पिक्चर वाइज आप तीनों को देख सकते हैं। ट्रांसकरेंट FAULT क्या है, ट्रांसकरेंट FAULT, तो fault in which the broken ends of strata remains in the same level. Transcurrent समझने में काफ़ी आसान है, ठीक है। पहला में टेंशन होता है, दूसरा में थ्रस्ट लगाता है, रिवर्स में थ्रस्ट लगाता है, और तीसरा में क्या है कि faults in which broken ends of strata remains in the same level but move away by each other is called transcurrent fault, ठीक है। माने एक दूसरे से थोड़ा दूर चला जाता है, ठीक है, उसको हम लोग ट्रांसकरेंट FAULT कहते हैं। Such faults are also found in folded strata. तो एक होता है नॉर्मल FAULT, तो broken ends do not overlap. दूसरा होता है रिवर्स FAULT, जिसमें से ब्रोकन एंड्स एक दूसरे को ओवरलैप करता है। और तीसरा होता है क्या, ट्रांसकरेंट FAULT, जिसमें से हमारा broken ends move away ठीक है, in the same level, same level में ब्रोकन एंड जो है कि स्पेस्ड हो जाता है, मैंने दूरी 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 बना लेता है, ठीक है। अब एक बोल रहा है कि इंडिकेशंस ऑफ FAULT, FAULT को हम लोग पता करते हैं उससे पहले इंडिकेशंस मिलता है अंडरग्राउंड में, हम लोग इंडिकेशंस किस तरह से इंटरप्रेट करेंगे। तो पहला क्या है, occurrence of stone in place of coal in the face. तो हमारा यदि कोल ना मिलकर के हमारा ऐसे जगहों पर यदि स्टोन्स मिलना शुरू हो जाता है तो हम लोग समझ लेते हैं कि वहाँ पे FAULT आना शुरू हो गया है, ठीक है, या तो FAULT का पॉसिबिलिटीज़ है। तो उस केस में हम लोग चेकिंग पे ध्यान देते हैं अच्छे से। Sudden changes in directions and amount of dip, अब यदि कहीं पे हमारा सडनली डायरेक्शन या अमाउंट ऑफ डिप यदि चेंज हो रहा है तो उस केस में भी हमको थोड़ा कॉशियस रहना है, ठीक है, जांच में। ग्रेजुअल राइज और FAULT of roof and floor, gradually rise होता है यदि FAULT, क्या बोल रहा है, ग्रेजुअल राइज और फॉल ऑफ रूफ, कहीं कहीं हमारा रूफ का फॉल या तो राइज धीरे धीरे बढ़ रहा है या घट रहा है तो उस केस में हम लोग और रूफ, ठीक है, ग्रेजुअल राइज ऑफ रूफ और fall of roof and floor, ठीक है, दोनों केस में हम लोग ध्यान देंगे, वो FAULT का इंडिकेशंस होता है। फिर पूरा progressive, progressive reductions of thickness of the coal seam, coal seam का थिकनेस जो है धीरे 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 बढ़ता है हाइट, तो उस केस में मैंने हाइटनिंग धीरे धीरे बढ़ रहा होगा, तो उस केस में हम लोग पता करना है जांच के दौरान कि वहाँ पे FAULT का अकरेंस होना शुरू हो गया है या तो FAULT का कोई पॉसिबिलिटी है, चांसेस है, हम उसमें SUPPORT पे ध्यान देंगे अच्छा से, ठीक है। उस समय हम लोग चौक SUPPORT का पॉसिबिलिटी प्रावधान करते हैं, क्योंकि जंक्शन पे भी होता है, ठीक है, लेकिन यदि बहुत ज़्यादा FAULT है तो उस केस में हम लोग व्यवस्था करते हैं चौक का। फिर बोल रहा है कि प्रेजेंस ऑफ स्लिप्स, क्रैक्स या slicken sides, presence of crush zone, point six बोल रहा है presence of crush zone in the seam, point seven changes in the seepage of water from roof और फ्लोर, यदि अ-, अकस्मात जो है कि पानी जो है सीपेज होना शुरू हो गया है तो उस केस में भी हमको ध्यान देना है SUPPORT पे। Increase in emission of gas और emission of gas at a place where gas had never been found earlier, और यदि कहीं पे इमिशन ऑफ गैस यदि का कोई संकेत मिले, ठीक है, या इमिशन ऑफ गैस यदि कोई भी प्लेस पे हमको फ-, माने मिलता है जांच के दौरान, तो इससे हमको पता चलना है कि वहाँ पे FAULT निकल रहा है और उस केस में हम लोग ध्यान देंगे SUPPORT पे, ठीक है। तो ये लेक्चर का फर्स्ट पार्ट था, चूँकि आप सबों ने इसको वॉच किया, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो भी आएगा लेक्चर, ठीक है, तो वो VENTILATION का पार्ट टू हो, पार्ट थ्री होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम GEOLOGY का पार्ट टू लाएंगे। इस तरह से कंसिक्यूटिवली आप इसको वॉच करते रहें, कोई भी सेशन मिस ना करें, क्योंकि सारा का सारा एक दूसरे से रिलेटेड है। पहला जानकारी होगा तभी दूसरा उससे मैंने एडवांटेज ले पाएगा, ठीक है। Thanks for watching this video. Stay connected with Mining Support. Your love and support makes the efficient way.